ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। हर तरफ कोरोना का कहर जारी है, लिहाजा कई सारे वैक्सीन, कई सारी दवाइयाँ, कई सारे काढ़े और उसके उसके लिए कोशिशें तो जारी है। हमारे साथ मौजूद हैं MUSHTAQ HUSSAIN FARUQI साहब, जो पेशे से हाकिम हैं, इनका ख़ानदानी पेशा भी रहा है। लिहाजा उन्होंने भी कोरोना COVID-19 पर एक SANA MUKHI के नाम से उन्होंने दवा बनाई है। लिहाजा हमारे साथ मौजूद हैं तो हमसे पूरे तफसीलात हम पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह फ़ारूक़ी साहब, सबसे पहले हमारे हमारे चैनल पर आपका खैर मकदम इस्तकबाल।
वालेकुम सलाम।
ये जो आपने बनाया है SANA MUKHI, इस ताल्लुक से आप थोड़े तफसीलात बयान कीजिए।
देखिए, अल्लाह ताला ने दुनिया भर में जो है बेहिसाब बेशुमार जड़ी बूटियों अशजार को पैदा किया है। उसमें एक जो है SANA MUKHI का जो है पत्ता है और इसके पत्ते के ताल्लुक से हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है, कई अहादीस में इसका ज़िक्र है, तिब्ब नबवी में इसका ज़िक्र है और कई रिवायतों में भी इसका ज़िक्र आता है। और ये बहुत ही जो है मुजर्रिब जो है पत्ता माना जाता है। उसका पाउडर कई अमराज में इसमें शफात रखी है अल्लाह ताला ने। उसी के पेश नज़र मैंने ये देखा कि कई हकीमों ने इसका जो है तज़किरा किया। शुरुआत में जब कोरोना वायरस बढ़ता गया तो मैं इसको क्यों ना मेरी फैक्ट्री की तरफ से एक खिदमत होती बोलकर जो है लोगों को इसका देना, सबको पहुंचाना बोलकर एक मकसद से लेकर मैं सौ ग्राम का पैकेट बनाया हूँ। और उसके साथ नीम का पाउडर एक पंच डालने के बाद एक लीटर पानी के अंदर दो चमचे SANA MUKHI का पाउडर डालकर पंद्रह मिनट तक उबालना है। उसके बाद में उसको नीचे उतार के नीम का एक पंच यानी एक चुटकी उसमें डालकर आप उसकी भाप लेना है सिर्फ। ये दो तीन रोज़ अगर भाप लेंगे आप, आपकी बुखार, सर्दी, ज़ुकाम, सांस लेने में तकलीफ़, ये सब दूर हो जाते हैं। और अगर कोरोना की कोई शिकायत भी हो जाती है या सिम्टम्स उसके रहते हैं तो इंशाअल्लाह जो है अल्लाह उसमें शफा उनको दे देता है। इसी मकसद को लेकर मैंने जो है एक अवाम में जो है मैं ये मेरा प्रोडक्ट SANA MUKHI के नाम से तो बिल्कुल खालिस वही है। मैं कोई नया इसमें ये नहीं किया, लेकिन तजुर्बात से ये मुझे लगता है कि इसे, इसके जो है इलाज हो सकता है।
फ़ारूकी साहब, जैसा कि आपने COVID-19 का जिक्र किया, ये COVID-19 के ताल्लुक से आपने भी इस पर कभी कुछ तहकीक की होगी, तफसीलात आपने भी पढ़े होंगे, देखे होंगे, लिखे होंगे, इस ताल्लुक से आप बताइए तो।
देखिए, ये अल्लाह ताला के अज़ाबात जो हैं, ये कोरोना एक वबा है। जैसे 1920 के अंदर जो है इसी तरह से स्पेनिश इन्फ्लुएंज़ा बोलकर आया था, उस वक्त इंडिया में करीब एक करोड़ लोगों का इंतकाल हुआ था। सारी दुनिया में उस वक्त तकरीबन छः करोड़ लोगों का जान बहक हो गए थे। तो बाद में साइंस ने उसको फिर लिया। हकीकत में जो है आज हमारी कौम बोलो या सारी दुनिया की कौम जो है आ, पुराने रिवायतों को छोड़ दिए हैं और हमारे आसपास ही कई ऐसे अशजार हैं, दवाएं हैं, हम उसको इस्तेमाल नहीं करते जिसको हम जड़ी बूटी कहते हैं। तो कोरोना का ये ये भी एक वबा है अल्लाह ताला की तरफ से, इसे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन इसका एहतियात करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक वबा अमराज फैलते जाता है। अब ये जो मर्ज़ ऐसा है, इसके जरासीम ऐसे हैं जब इंसान के जिस्म में चले जाते हैं तो फ़ौरन अटैक नहीं होते, वो वो दस पंद्रह रोज़ के बाद में उसका सिम्टम्स शुरू हो जाता है। तो इसके ताल्लुक से हमको जो है एहतियात बरतना बहुत ज़रूरी है। तो ये कोरोना वबा है और इसके जो है लोग इसमें जो है दहशत में आ गए हैं और गवर्नमेंट उससे ज़्यादा दहशत फैलाई है, मैं जहाँ तक समझता हूँ। मीडिया ख़ासकर जो है, ये बीमारी तो है, इसे कोई इनकार कर नहीं सकता। अब ये जो है हमारी सारी गवर्नमेंट जो है, हर दुनिया की गवर्नमेंट जो भी जितने भी ममालिक के हुकूमतें हैं, ये जो है डब्ल्यू एच ओ से काम करते हैं। अब डब्ल्यू एच ओ बोले तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इनका एक इदारा है और इनके अंग्रेज़ी दवाएं जो है इन्हों अपना जो है लगाते हैं। मुझे अफसोस इस बात का है कि सारे हिंदुस्तान में जबकि आयुर्वेदिक और यूनानी की जो तर्ज़ रिवायत रही है दवाइयों की, उसे नज़रअंदाज कर दिया गया है। हालांकि गवर्नमेंट सब देती है लेकिन उसको कबूल नहीं करती। अब कई लोगों हकीमों के पास इसके फार्मूले हैं, इम्यूनिटी बढ़ाने के फार्मूले हैं, लेकिन हुकूमत जो है वो अपने हॉस्पिटलों में दवा देने का ये इंतज़ाम नहीं करती।
क्या इसके पीछे ड्रग माफिया है?
ये भी हो सकता है, ड्रग माफिया भी हो सकता है, क्योंकि उनके वैक्सीन जब बनाते हैं, अब हम सुनते हैं कि एक इंजेक्शन देते ख़त्म हो रहा है इंसान, तो वजह क्या है, कौन सा वैक्सीन है वो? तो मैं समझता हूँ ये बड़ा माफिया का भी इसमें जो है हाथ हो सकता है, यकीन के तौर पर तो नहीं कह सकता मैं, लेकिन अफसोस का मकाम है कि हमारी हुकूमत जो है पुरानी परंपरा जो हमारे पाँच हज़ार साल पहले की हिंदुस्तान की जो कौमें हैं हमारी, वो इसी पर हमें निर्भर करते थे जड़ी बूटियों पर। आज उसको फरामोश कर दिया गया है, जिसका हल नामुमकिन है। जो भी छोटी मोटी चीज़ों को भी जो है हम गोलियों के पीछे जाते हैं अंग्रेज़ी दवाओं की तरफ। ये अंग्रेज़ी दवाएं जो हैं एक हद तक आपको अच्छी चीज़ अच्छी भी रहे हो सकती है, लेकिन वो चीज़ को जड़ से नहीं निकाल सकती।
नहीं, कहा यह तो जाता है कि अंग्रेज़ी गोली जब एक खाते हैं तो उसके चार साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं।
बिल्कुल, वो उसके चार इफ़ेक्ट नहीं होते, बल्कि उसको दूसरी बीमारी को जन्म देने का काम करते हैं वो। यूँ समझो आप कोई चीज़ आप ले रहे हैं तो दूसरा जन्म निकलता है। आज भी मैं दावे के साथ कहता हूँ, क्रॉनिक डिसीज़ एलोपैथिक में भी नहीं है। तो आज साइंस इतनी तरक्की करने के बावजूद एक मामूली ड्रग्स नहीं निकाल सके, उसका तोड़ नहीं, कोरोना का नहीं कर सके। वजह क्या है? है ही नहीं इनके पास। जबकि यही चीज़ें जो हैं हमारे अद्वियात आयुर्वेदिक में, यूनानी में इसके बहुत सारे आपके नुस्खे मिलते हैं, उसका तोड़ कर सकते हैं, मगर हुकूमत है इस पर तवज्जो ही नहीं देती।
वजह?
वजह अब वही माफिया है, ये तो गुलाम है ना, डब्ल्यू एच ओ के गुलाम है, उन्होंने जैसा बोले हम सुनने का, तो इस वजह से अवाम इसमें पिसे जा रही है।
बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बेबाक अंदाज में MUSHTAQ HUSSAIN FARUQI साहब ने कहा कि ये ड्रग माफिया है जिसके गुलाम हुकूमत बनी हुई है, ये हिंदुस्तान की हुकूमत भी डब्ल्यू एच ओ जो कहती है उसी के मशवरे पर, उसी के हिदायत पर अमल करती है। लिहाजा तमाम चीज़ें तिब्ब नबी में भी मौजूद हैं, यूनानी में भी, आयुर्वेदिक में भी, हर चीज़ में मौजूद है। इसके बावजूद भी आज किसी वैक्सीन का वो इंतज़ार कर रही है और यही उनकी ग़ुलामी ज़ाहिर करती है। लिहाजा हम दुआ करते हैं कि जो काढ़ा कहिए या तो फिर ये SANA MUKHI जो हमारे MUSHTAQ HUSSAIN FARUQI साहब ने निकाला है, इसका पूरे तकरीबन लोग इसका जो है अगर जिन्हें भी ये तरह की तकलीफ़ है वो इसका उसे जो है भाप की शक्ल में लेकर कोशिश करें, इंशाअल्लाह उम्मीद कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उसे शफा दे। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।